हेलो दोस्तों, मैं आशीष कुमार अपने YouTube channel Bihar GK tricks में आपका स्वागत करता हूं। आज हम लोग प्राचीन बिहार के दूसरे पार्ट को पढ़ेंगे। तो यदि आप लोगों ने अब तक हमारा channel Bihar GK tricks subscribe नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसके पहले के वीडियो में हम लोगों ने हर्यक वंश से नंद वंश तक के बारे में पढ़ा। अब हम लोग मौर्यवंशीय शासन के बारे में पढ़ेंगे, जिसके अंतर्गत सबसे पहले चंद्रगुप्त मौर्य, जिसका शासनकाल 321 से दो ईस्वी पूर्व था, उसके बारे में जानेंगे। तो आइए चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में जानते हैं। मौर्य राजवंश का संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य था, जिसने मगध सम्राट धनानंद को पराजित कर सत्ता पर आसीन हुआ था। धनानंद पर चंद्रगुप्त की विजय गाथा का वर्णन नाटककार विशाखदत्त द्वारा रचित नाटक मुद्रा राक्षस में वर्णित है। चंद्रगुप्त मौर्य अपने गुरु विष्णुगुप्त अर्थात चाणक्य की सहायता से मगध के राज सिंहासन पर 321 ईस्वी पूर्व में सत्तारूढ़ हुआ था। वह प्रथम भारतीय राजा था जिसने बृहदत्त भारत पर अपना शासन स्थापित किया था। यूनानी लेखक जस्टिन ने चंद्रगुप्त के संबंध में लिखा है कि वह एक साधारण परिवार से था। आगे है, विविध साक्ष्यों के आधार पर यह कहा जा सकता है कि चंद्रगुप्त का लालन पालन मौर्य अर्थात मोर पक्षी पकड़ने वाला जाति में हुआ था। शिकारी बच्चों के साथ एक दिन वह राजकीलम नामक एक नाटक खेल रहा था, जिसमें वह राजा बना था। चाणक्य ने अपनी दिव्य दृष्टि से उस बालक में राजत्व की प्रतिभा तथा चिन्ह देखे। तत्काल वह उसके अभिभावक से उसकी शिक्षा दीक्षा के लिए एक हजार कासार्शन देकर उसे प्राप्त कर लिया। चाणक्य ने उसे तक्षशिला के एक प्रख्यात विद्यापीठ में शिक्षा के साथ साथ अप्राविधिक विषयों और व्यवहारिक तथा प्राविधिक कलाओं से भी दीक्षित करवाया। उसके पश्चात तक्षशिला विश्वविद्यालय में उसे सैन्य शिक्षा दिलवाई, जिससे चंद्रगुप्त सैन्य विद्याओं तथा कलाओं में निपुण हो गया। इस तरह चाणक्य ने चंद्रगुप्त के जीवन की धारा को एक नई दिशा में मोड़ दिया। आगे है, बौद्ध एवं जैन साहित्य में मौर्य का अर्थ मयूर अर्थात मोर शब्द के साथ बताया गया है। मुद्रा राक्षस नाट्यकृति में उसे अज्ञात कुल का बताया है। बौद्ध ग्रंथ महावंश टीका से पता चलता है कि तक्षशिला में चंद्रगुप्त की शिक्षा समाप्त हो जाने के बाद चाणक्य तथा चंद्रगुप्त दोनों विभिन्न स्थानों से सेना के लिए सैनिक ढूँढने निकले पड़े। इस प्रकार जो सेना तैयार हुई उसे चाणक्य ने चंद्रगुप्त के सेनापतित्व में रख दिया। आगे है, चंद्रगुप्त का विवाह सेल्यूकस निकेटर ने अपनी पुत्री सेल्यूसिया के साथ कर दिया था। इस वैवाहिक संबंध का विस्तृत उल्लेख केवल एपियानस से ने किया है। प्लूटार्क के अनुसार चंद्रगुप्त मौर्य ने सेल्यूकस को 500 हाथी उपहार में दिए। सेल्यूकस ने चंद्रगुप्त मौर्य को दहेज में चार राज्य प्रांत एरिया, अराकोसिया, जेड्रोशिया और पेरीपिनिस दाई जो कि काबुल में पड़ता है प्रदान किए। सेल्यूकस ने अपने एक राजदूत मेगास्थनीज को उसके दरबार में भेजा। इस तरह चाणक्य और चंद्रगुप्त 325 से 323 ईस्वी पूर्व तक अर्थात दो वर्ष तक युद्ध में उलझे रहे थे। यूनानियों को पराजित करने के पश्चात चाणक्य और चंद्रगुप्त संपूर्ण उत्तरी एवं मध्य भारत आधिपत्य करते हुए मगध पहुँचे और पाटलिपुत्र को घेर लिया। युद्ध में मगध सम्राट धनानंद मारा गया, प्रजा भी उससे घृणा करती थी। इस तरह चंद्रगुप्त मौर्य 321 ईस्वी में, सॉरी 321 ईस्वी पूर्व में मगध के सिंहासन पर आसीन हुआ। आगे है, मिलिंद पन्हों में नंद और चंद्रगुप्त के बीच युद्ध का वर्णन प्राप्त होता है। आगे है, चंद्रगुप्त मौर्य जैन था। उसके शासनकाल के दौरान ही प्रथम जैन संगीति का आयोजन पाटलिपुत्र में जैनाचार्य स्थूलभद्र की अध्यक्षता में हुई थी। इस संगीति के पश्चात चौदह पूर्वों अर्थात पुरानी जैन स्मृतियाँ के स्थान पर बारह अंगों की रचना की गई, जो पाटलिपुत्र वाचना के नाम से जाना गया। इसके पश्चात ही जैन धर्म में विचारों को लेकर श्वेतांबर एवं दिगंबर में विभाजित हो गया। चंद्रगुप्त मौर्य के समय की अभिलेखों से पता चलता है कि मौर्यकालीन बिहार की भाषा प्राकृत एवं लिपि ब्राह्मणी थी।
चंद्रगुप्त मौर्य अपनी वृद्धावस्था में अपने गुरु भद्रबाहु के साथ कर्नाटक के जैन तीर्थ स्थल श्रवणबेलगोला में रहने लगा था और वहीं जैन परंपरानुसार संलेखना पद्धति से उसने दो सौ अंठानवे ईस्वी पूर्व देह का त्याग कर दिया। इस बात का उल्लेख जैन ग्रंथ राजावली कथा में हुआ है। आगे है, यूनानी ग्रंथों में चंद्रगुप्त मौर्य के तीन नामों का उल्लेख मिलता है। पहला है सैंड्रोकोटस। इस शब्द का प्रयोग एस्ट्रेबो, एरियन एवं जस्टिन ने किया है। वहीं दूसरा नाम एंड्रोकोटस है। इस नाम का प्रयोग एपियानस और प्लूटार्क ने किया है। और तीसरा नाम एंड्रोकोप्टस है। इस नाम का प्रयोग निरियाकस ने किया है। 28 फरवरी सत्रह सौ तिरानवे को सर विलियम जोन्स ने रॉयल एशियाटिक सोसाइटी के सम्मुख बताया कि ये तीनों नाम चंद्रगुप्त मौर्य के ही हैं। अब आगे है चंद्रगुप्त मौर्य के बाद, सॉरी चंद्रगुप्त मौर्य के बाद उसका बेटा बिंदुसार, जिसका शासनकाल दो सौ अंठानवे ईस्वी पूर्व से दो सौ तिहत्तर ईस्वी पूर्व तक रहा था। पुराण, दीपवंश, महावंश तथा सिंहली बौद्ध ग्रंथों में स्पष्ट उल्लेख है कि चंद्रगुप्त का उत्तराधिकारी बिंदुसार था। आर्य मंजू श्री मूल कल्प के अनुसार बिंदुसार उस समय अल्प वयस्क था। जैन साहित्य के अनुसार बिंदुसार की माता का नाम दुधरा था। बौद्ध ग्रंथ महावंश के अनुसार बिंदुसार की पत्नी का नाम धम्मा तथा अशोकावदान में सुभद्रांगी बताया गया है। आगे है, बिंदुसार के शासनकाल में तक्षशिला में दो बार विद्रोह हुए थे। प्रथम विद्रोह को शांत करने के लिए अपने पुत्र अशोक को भेजा था, जिसने शस्त्र प्रयोग के बिना ही विद्रोह को शांत कर दिया था। दूसरे विद्रोह के लिए बिंदुसार पुत्र सुसीम को भेजा गया था। अब आगे है, बिंदुसार के राजदरबार में यूनानी शासक एंटीयोकस प्रथम ने डायमेकस को राजदूत बनाकर पाटलिपुत्र में भेजा था। आगे है, सीरिया नरेश फिलाडेल्फस, जो कि टालमी द्वितीय नाम से भी जाना जाता है, ने डियानिसियस को राजदूत बनाकर बिंदुसार के दरबार में भेजा था। आगे है, चीनी ग्रंथ फा यू एन चू लीन में बिंदुपाल कहा गया है।
वायु पुराण में बृहदसाल, जैन ग्रंथ में सिंहसेन, कुछ पुराणों में नारीसार, यूनानी लेखकों ने अभित्रोकेडिज, अभित्रोजेडस, मित्रोचोट्स तथा अलित्रोचेडस कहा है। इससे स्पष्ट है कि वह विदेशों में भी सम्मानीय था। आगे है, बिंदुसार ने अमित्रघात की उपाधि धारण की थी, अर्थात शत्रुओं को नाश करने वाला, परंतु वह शांति प्रिय तथा उदार भी था। आगे है, पुराणों के अनुसार बिंदुसार ने 25 वर्षों तक शासन किया तथा 273 ईस्वी पूर्व में रोगग्रस्त होने के कारण उसकी मृत्यु हो गई। इस घटना का उल्लेख स्थानीय शिलालेखों तथा स्मारकों में मिलता है। आगे है अशोक, जो कि बिंदुसार का पुत्र था, जिसका शासनकाल 273 ईस्वी पूर्व से 232 ईस्वी पूर्व तक चला था। तो आगे है महाबोधि वंश, चीनी बौद्ध ग्रंथ फायुएन चुलिन तथा तारानाथ कहते हैं कि सत्ता प्राप्ति के लिए गृह युद्ध हुआ और अपने भाइयों का वध करके ही अशोक साम्राज्य प्राप्त कर पाया था। उसका राज्यारोहण दो सौ उनहत्तर ईस्वी पूर्व में हुआ था, जबकि वह दो सौ तिहत्तर ईस्वी पूर्व में सिंहासन पर बैठा। बौद्ध ग्रंथ दिव्यवादान के अनुसार बिंदुसार ने सुसीम को राजतिलक करने की आज्ञा दी, परंतु अमात्यों ने छल द्वारा अशोक का राजतिलक करा दिया। इस तरह अशोक ने बिंदुसार की इच्छा के विरुद्ध शासन सत्ता हथिया ली थी। उसके राज्याभिषेक तथा सिंहासनारोहण के बीच चार वर्ष का अंतर होने के कारण उत्तराधिकारी के युद्ध हो सकता सॉरी हो सकता है। आगे है महाबोधि वंश में उसकी माता का नाम धम्मा तथा इसी ग्रंथ की टीका में उसका नाम अग महिषी बताया गया है, परंतु इतिहासकारों ने प्राप्त साक्ष्यों के विवेचन से यह निश्चित किया है कि उसकी माता का नाम सुभद्रांगी था। आगे है मास्की तथा गुर्जरा के अभिलेखों में उसका नाम अशोक तथा पुराणों में अशोकवर्धन मिलता है। अभिलेखों में उसे देवानामप्रिय तथा देवनामप्रिय दसी आदि उपनामों उपनामों से भी विभूषित किया गया है। आगे है अशोक प्रथम भारतीय सम्राट था जिसने कहा कि राजा प्रजा का सेवक है, अपनी प्रजा की भलाई के लिए कई कल्याणकारी कार्य किए, प्रजा की समस्याओं के समाधान हेतु महापात्रों एवं राजुकों की नियुक्ति की। अशोक के शासनकाल की सबसे महत्वपूर्ण घटना कलिंग के साथ उसका युद्ध है, जो उसके राज्याभिषेक के आठ वर्ष बाद हुआ था। तेरहवें शिलालेख में लिखा है कि एक लाख पचास हजार शत्रु बंदी हुए, एक लाख हत हुए और उनसे कई गुना मर गए। अशोक का हृदय इस घटना से इतना द्रवित हुआ कि उसने शपथ ली कि साम्राज्य के विस्तार के लिए वह कभी शस्त्र नहीं ग्रहण करेगा। इसके बाद मेरी घोष के स्थान पर धम्म घोष का शांतिप्रद नाम नाद गूंजने लगा। अभिलेख से पता चलता है कि वह बौद्ध भिक्षु उप गुप्त के प्रभाव से बौद्ध अनुयायी बना था। आगे है, अशोक की उदारता इतनी सार्वभौमिक थी कि उसने अपने धार्मिक विचार प्रथा पर लादने का यत्न नहीं किया। अन्य संप्रदायों को भी अपनी संरक्षता का लाभ दिया। आजीविकों के लिए बराबर, जो कि गया में पड़ता है, में गुफाएँ तैयार करवाकर उन्हें दी। अशोक के अभिलेख वहां आज भी अंकित हैं। आगे है, तृतीय बौद्ध संगति का आयोजन 250 ईस्वी पूर्व में उसने पाटलिपुत्र में मगलीपुत्र तिस्स अर्थात उपगुप्त की अध्यक्षता में करवाया था। आगे है, अष्टम शिलालेख में उसके बोध गया यात्रा का उल्लेख है। वह स्थविर शाखा का बौद्ध था। अष्टांगिक मार्ग के प्रसार के लिए उसने अपने पुत्र महेंद्र और पुत्री संघमित्रा को सिंहल, जो कि उस समय लंका था, भेजा। इस तरह अशोक बौद्ध धर्म के संरक्षण के रूप में प्रस्तुत हुआ। सांची, सारनाथ और कौशाम्बी अभिलेखों के अनुसार ऐसा बताया गया है। अब आगे है, धर्म प्रचार के लिए अशोक ने कई देशों में धर्म प्रचारक भेजे, जिनका उल्लेख बौद्ध ग्रंथ महावंश में मिलता है। धर्म प्रचारक महेंद्र तथा संघमित्रा को श्रीलंका भेजा गया था। वहीं मंझा मंझांतिक धर्म प्रचारक को कश्मीर तथा गंधार भेजा गया था। महारक्षित को यूनान भेजा गया था और महाधर्म रक्षित को महाराष्ट्र, महादेव को महिष मंडल अर्थात मैसूर और रक्षित को बनवासी अर्थात कर्नाटक भेजा गया था। अब आइए चलते हैं अगले पेज पर।
इस प्रकार विभिन्न उपायों द्वारा इसने राज्य के अंदर और बाहर धर्म का प्रचार करवाया। अहिंसा के प्रचार के लिए युद्ध बंद कर दिए। जीवों का वध रोकने के लिए प्रथम शिलालेख में विज्ञप्ति जारी की। उसने घोषणा की कि ऐसे सामाजिक उत्सव नहीं होने चाहिए जिसमें सुरापान, मांस भक्षण, मल्लयुद्ध आदि हों। विहार यात्रा बंद कर दी गई और उसके स्थान पर धम्म यात्राएँ प्रारंभ कर दी गई। उसने अपने राज्याभिषेक के चौदहवें वर्ष धम्म महामात्र नामक एक अधिकारी की भी नियुक्ति की। इसका उल्लेख पाँचवें शिलालेख में है। तृतीय शिलालेख में युक्त, रज्जुक और प्रादेशिक आदि अधिकारियों के नामों का उल्लेख है। आगे है, वह 232 ईस्वी पूर्व में 40 वर्षों के दीर्घ शासन के बाद अशोक का निधन तक्षशिला में हुआ। आगे है, सारनाथ का सिंह शीर्ष युक्त स्तंभ है। उसके धर्मचक्र को भारत सरकार ने राष्ट्रीय चिन्ह के रूप में ग्रहण कर सर्वहितकारी शासक अशोक के प्रति कृतज्ञता व्यक्त की है। अशोक के उत्तराधिकारियों के विषय में प्रमाणिक रूप से कोई जानकारी उपलब्ध नहीं है। अशोक के एक लघु अभिलेख में उसके पुत्र तिविर का उल्लेख है, परंतु अन्य साक्ष्यों के कारण उसे अशोक का उत्तराधिकारी स्वीकार नहीं किया जा सकता। दिव्यावदान के अनुसार अशोक के बाद छह शासकों ने शासन किया था। नागार्जुनी पहाड़ी के अभिलेख के अनुसार दशरथ उसका पौत्र था। आगे है दशरथ, जो कि लगभग 224 से 216 ईस्वी पूर्व तक मगध पर शासन किया था। अशोक की मृत्यु के पश्चात मौर्य साम्राज्य पश्चिमी तथा पूर्वी दोनों भागों में विभाजित हो गया था। पूर्वी भाग में जिसकी राजधानी पाटलिपुत्र थी, अशोक पौत्र दशरथ शासक बना। दशरथ का उल्लेख मत्स्य पुराण के अलावा आजीवकों के प्रदत्त नागार्जुनी पहाड़ी गुफाओं में भी है। आजीवकों के लिए उसने ध्यानमग्न होने के लिए बराबर में कई गुफाओं का निर्माण करवाया था। इस गुफा में दशरथ के अभिलेख आज भी अंकित हैं। पुराणों के अनुसार दशरथ का शासनकाल आठ वर्षों का था।
उसके पिता का भी शासनकाल आठ वर्षों का ही रहा था। दशरथ के पश्चात देववर्मन, जो लगभग 206 से एक सौ निन्यानवे ईसा पूर्व तक, सत धनुष लगभग एक सौ निन्यानवे से एक सौ इक्यानवे ईस्वी पूर्व तक और बृहद्रथ लगभग एक सौ इक्यानवे से एक सौ चौरासी ईस्वी पूर्व के शासन करने का उल्लेख भी मिलता है। आगे है मौर्यकालीन शासन प्रबंध। तो आइए पढ़ते हैं मौर्यकालीन शासन प्रबंध के बारे में। यूनानी लेखक प्लूटार्क के अनुसार चंद्रगुप्त मौर्य और सेल्यूकस के बीच संधि के बाद चंद्रगुप्त मौर्य ने छह लाख की सेना लेकर संपूर्ण भारत को रौंद डाला। इस आधार पर चंद्रगुप्त मौर्य की पश्चिमी सीमा हिंदुकुश पर्वत से पूर्व में बंगाल तक तथा उत्तर में कश्मीर से लेकर दक्षिण में मैसूर तक राज विस्तृत हो गई। चंद्रगुप्त मौर्य के पश्चात बिंदुसार, अशोक आदि मौर्य शासकों ने शासन व्यवस्था को और भी अधिक सुदृढ़ किया। आगे है मौर्यकालीन शासन व्यवस्था पाँच वर्गों में विभक्त थी। पहला उत्तरापथ, इसकी राजधानी तक्षशिला थी। इसके अंतर्गत कंबोज, गांधार, कश्मीर, पंजाब तथा अफगानिस्तान था। दूसरा है अवंती, इसकी राजधानी उज्जैनिया थी। इसके अंतर्गत कठियावाड़, मालवा, गुजरात तथा राजपूताना के क्षेत्र थे। और तीसरा प्राची, इसकी राजधानी पाटलिपुत्र थी। प्राची को मगध भी कहा जाता था। इसके अंतर्गत उत्तर प्रदेश, बिहार तथा बंगाल के क्षेत्र थे। वहीं चौथा दक्षिणापथ, इसकी राजधानी स्वर्णगिरी थी। विंध्याचल के दक्षिण में स्थित क्षेत्र इस प्रदेश के अंतर्गत आता था। और पांचवा कलिंग, इसकी राजधानी तोसली थी। मौर्यकालीन प्रांत चक्र कहलाता था। चंद्रगुप्त मौर्य की शासन व्यवस्था के संबंध में मेगास्थनीज के इंडिका और कौटिल्य के अर्थशास्त्र से जानकारी प्राप्त होती है। उसकी शासन व्यवस्था कुछ इस प्रकार से थी। क केंद्रीय शासन, ख प्रांतीय शासन और ग नगर प्रशासन और घ ग्राम प्रशासन। तो आइए समझते हैं केंद्रीय शासन के बारे में। मौर्य प्रशासन भारत की प्रथम केंद्रीय प्रशासन थी। प्रशासन का केंद्र बिंदु राजा होता था। वह कार्यपालिका, व्यवस्थापिका एवं न्यायपालिका का प्रमुख होता था। मौर्य राजा ही समस्त शक्ति का स्रोत था। वह विद्युत परिषद की सहायता से शासन करता था। यूनानी ग्रंथ इंडिका से पता चलता है कि राजा की अंगरक्षिकाएं सुरक्षा के लिए राजा को चारों तरफ से घेरे रहती थी। मंत्रिपरिषद के सदस्यों का चुनाव अमात्यों में से उपधा परीक्षण के बाद होता था। कौटिल्य के अर्थशास्त्र में मंत्रिणः का भी उल्लेख है। इसमें कुछ अति महत्वपूर्ण मंत्री होते थे। मंत्रिणा में संभवतः प्रधानमंत्री, पुरोहित, सेनापति, सन्निधाता और युवराज सम्मिलित थे। यह अत्यधिक अर्थात तुरंत कार्यों पर राजा को सलाह देते थे। वहीं ख है प्रांतीय शासन। प्रांतीय शासन के अंतर्गत केंद्र प्रांतों में बटा था। संपूर्ण मौर्य साम्राज्य चार प्रांतों में बटा हुआ था। पहला पूर्वी प्रांत, इसमें आधुनिक उत्तर प्रदेश, बंगाल, बिहार एवं उड़ीसा सम्मिलित थे। वहीं दूसरा है उत्तरी पश्चिमी प्रांत, जिसमें अंतर्गत पंजाब, सिंध, कश्मीर, बलूचिस्तान तथा अफगानिस्तान थे। और तीसरा है पश्चिमी प्रांत, इसके अंतर्गत आधुनिक मालवा, गुजरात, काठियावाड़ तथा राजस्थान थे। और चौथा है दक्षिण प्रांत, जिसके अंतर्गत विंध्याचल पर्वत से लेकर मैसूर तक के प्रदेश थे। प्रांतों का प्रमुख प्रांतपति कहलाता था। ये मौर्य राजवंश के ही होते थे। दूसरा पॉइंट है, केंद्रीय शासन की ही भांति प्रांतीय शासन में भी मंत्री परिषद होती थी। प्रांतपति का केंद्र से सीधा संपर्क होता था। प्रांतों को चक्र कहा जाता था। इन प्रांतों के अंतर्गत कई मंडलों को प्रशासनिक विभाजन किया जाता था, जिस पर महामात्य नामक अधिकारी होते थे। मंडलों के अधिकारियों के नाम प्रदृष्टा या प्रादेशिक भी मिलते हैं। आगे है, मंडल जिलों में विभक्त थे, जिन्हें आहार या विषय कहा जाता था। यह विषय प्राप्ति के अधीन होता था। अब तीसरा है नगर प्रशासन। तो आइए समझते हैं नगर प्रशासन को। मेगास्थनीज की इंडिका से पाटलिपुत्र जैसे बड़े नगर प्रशासन का वर्णन मिलता है। उसने नगर के प्रमुख अधिकारों सॉरी अधिकारी को एस्ट्रोनोमोई कहा है। यह सड़क निर्माण का भी अधिकारी था। नगर का प्रमुख नगराध्यक्ष कहलाता था। नगर प्रशासन में समितियों का महत्वपूर्ण सहयोग रहता था, जिसकी संख्या छह थी। पहला शिल्पकला समिति, इसका मुख्य कार्य नगर के सड़कों एवं भवनों का निर्माण करना एवं नगर की सफाई की व्यवस्था करना था। वहीं दूसरा विदेश समिति, इसका मुख्य कार्य विदेशों के रहने खाने, दवा, मृत्यु हो जाने पर उनकी परंपरा के अनुसार समाधान की व्यवस्था करना और अप्रत्यक्ष रूप से उनकी गतिविधियों पर नज़र रखना था। यह व्यवस्था संभवतः यूनानियों के लिए की गई थी। और तीसरा है जनसंख्या समिति। इसका मुख्य कार्य जन्म और मृत्यु का रजिस्टर तैयार करना था। और चौथा है उद्योग व्यापार समिति। इसका मुख्य कार्य उद्योग एवं व्यापार का नियंत्रण, वस्तुओं के मूल्यों का निर्धारण, वस्तुओं की बिक्री की व्यवस्था आदि था। और पांचवा है वस्तु निरीक्षक समिति। बाजार में बिकने वाली वस्तुओं में मिलावट पर रोक लगाती थी। और छठा है कर निरीक्षक समिति। इस समिति का कार्य प्रत्येक विभाग से प्राप्त करों के वितरण पर रखना एवं करों की चोरी को रोकना। करों की चोरी करने वालों को मृत्युदंड दिया जाता था। और आगे है कौटिल्य के अर्थशास्त्र के अनुसार नगर का प्रमुख अधिकारी नागरिक होता था। और घ है ग्राम प्रशासन। तो आइए समझते हैं ग्राम प्रशासन को। ग्राम प्रशासन ग्रामीण या ग्रामीणी कहलाता था। पाँच से दस गांवों की व्यवस्था गोप नामक अधिकारी करता था। इसके ऊपर स्थानीय होता था जो जनपद के चौथाई भाग का प्रबंध करता था। मंत्रिपरिषद राजा एवं प्रांतपति की सहायता के लिए एक मंत्रिपरिषद होता था। इस मंत्रिपरिषद में बारह से लेकर बीस मंत्री होते थे। मंत्रिपरिषद के प्रत्येक सदस्य बारह हजार पन वार्षिक वेतन मिलता था। निर्णय बहुत सॉरी निर्णय बहुमत द्वारा लिया जाता था। राजा या प्रांतपति मंत्रिपरिषद के निर्णय स्वीकार करने के लिए बाध्य नहीं था। गुप्तचरों तथा सलाहकारों की सहायता से राजा एवं प्रांतपति अंतिम निर्णय सॉरी अंतिम निर्णय पर पहुंचता था। आगे है अमात्य मंडल। केंद्रीय शासन की सुविधा के लिए कई केंद्रीय एवं प्रांतीय व्यवस्था की गई सॉरी व्यवस्था कई विभागों में विभक्त था, जिसे तीर्थ कहा जाता था। प्रत्येक विभाग के प्रमुख को अमात्य कहा जाता था। कौटिल्य के अर्थशास्त्र में अठारह तीर्थों का उल्लेख है, जो निम्नलिखित प्रकार से है। तो पहला है प्रधानमंत्री और पुरोहित। पुरोहित प्रमुख धर्माधिकारी होते थे। चंद्रगुप्त मौर्य के समय से दोनों विभाग कौटिल्य के अधीन थे। बिंदुसार के समय में विष्णुगुप्त कुछ समय तक उसका प्रधानमंत्री था। उसके बाद खल्लाटक को प्रधानमंत्री बनाया गया। अशोक का प्रधानमंत्री राधा गुप्त था। आगे है समाहर्ता, यह राजस्व विभाग का प्रधान अधिकारी था। आगे है सन्निधाता, यह राजकीय कोषाध्यक्ष हुआ करता था। आगे है सेनापति, यह युद्ध विभाग का मंत्री था। और अगला है युवराज, जो राजा का उत्तराधिकारी होता था। और छठा है प्रदेष्टा, यह फौजदारी न्यायालय का न्यायाधीश होता था। आगे है नायक, यह सेना का नेतृत्व करता था। और फिर अगला है कर्मांतिक, यह उद्योग धंधों का प्रधान निरीक्षक होता था। नौवां है व्यवहारिक, यह दीवानी न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश होता था। दसवां है मंत्री परिषद अध्यक्ष, यह मंत्री परिषद का अध्यक्ष था। आगे है दंडपाल, यह सेना की सामग्रियों को जुटाने वाला प्रधान अधिकारी था। और आगे है अंतपाल, यह सीमावर्ती दुर्गों का रक्षक था। तेरहवां है दुर्गपाल, देश के भीतरी दुर्गों का प्रबंधक था। और चौदहवां है नागरक, नगर का प्रमुख अधिकारी होता था। और पंद्रहवां है प्रशास्त्रा, राजकीय कागजातों को सुरक्षित रखने वाला तथा राजकीय आज्ञाओं को लिपिबद्ध करने वाला प्रधान अधिकारी था। वहीं दैवारिक राजमहलों की देखरेख करने वाला प्रधान अधिकारी था। और अंतर्वार्षिक सम्राट की संरक्षक सेना का प्रधान अधिकारी था। और अठारहवां है आठविक, यह वन विभाग का प्रधान अधिकारी था। आगे है गुप्तचर व्यवस्था। तो आइए समझते हैं मौर्यकालीन गुप्तचर व्यवस्था के बारे में। मौर्यकालीन गुप्तचर व्यवस्था अत्यंत ही व्यवस्थित एवं संगठित थी। गुप्तचरों को गूढ़ पुरुष तथा इसके प्रमुख अधिकारियों को सर्प महामात्य कहा जाता था। यह दो प्रकार की गुप्तचर व्यवस्था थी, पहला संस्था और दूसरा संचरा। तो आइए समझते हैं संस्था और संचरा किसे कहते थे। तो संस्था ऐसे गुप्तचर जो संस्थाओं में संगठित होकर कार्य करते थे। ये संस्था के पांच प्रकार थे। पहला काप्टिक रूप, ये विद्यार्थियों के वेश में रहते थे। दूसरा उदास्थित, ये सन्यासी के वेश में रहते थे। तीसरा गृहपतिक, ये किसान के वेश में रहते थे। और चौथा वैदेहक, ये व्यापारी के वेश में रहते थे। और पांचवा है तापस, ये तपस्वियों के वेश में रहते थे। और आगे है सन संयरा। तो आइए समझते हैं संयरा।
इसमें भ्रमणशील गुप्तचर होते थे। इसके चार प्रकार थे। एक संतरी, जो कि विशेष प्रशिक्षण प्राप्त गुप्तचर थे। वहीं दूसरा है तीक्ष्ण, ये सुखीर गुप्तचर सॉरी गुप्तचर थे। तीसरा है रसद, ये क्रूर प्रवृत्ति के होते थे। और चौथा है परिव्राजिका, ये भिक्षुणी वेश में रहती थी। इसमें मुख्य रूप से वेश्याओं की नियुक्ति की जाती थी। आगे कुछ ऐसे ही गुप्तचर होते थे जो अन्य देशों में नौकरी कर लेते थे और सूचनाएँ भेजते थे। ऐसे गुप्तचर को अभय वेतन कहा जाता था। आगे है गुप्तचर के अतिरिक्त शांति व्यवस्था बनाए रखने तथा अपराधों की रोकथाम के लिए पुलिस भी होती थी, जिसे रक्षिण कहा जाता था। अब आइए समझते हैं मौर्यकालीन न्याय प्रशासन के बारे में। तो सबसे छोटा न्यायालय ग्राम होता था। इसने इसमें ग्रामीण वृद्धों के साथ मिलकर न्याय करते थे। आगे है अन्य न्यायालयों में क्रमशः संग्रहण न्यायालय, खारवृत्तिक न्यायालय, द्रोणमुख न्यायालय, स्थानीय न्यायालय, जनपद न्यायालय एवं केंद्रीय न्यायालय होता था। सबसे उच्च न्यायालय राजा का न्यायालय होता था। आगे है ग्राम न्यायालय तथा राजा के न्यायालय को छोड़कर अन्य सभी न्यायालय दो प्रकार के थे। पहला धर्म सॉरी धर्म स्थीय न्यायालय, जिसे दीवानी न्यायालय भी कहा जाता था। इसके न्यायाधीश को धर्मस्थ या व्यवहारिक कहा जाता था। दूसरा है कंठ का साधन न्यायालय। इस न्यायालय के न्यायाधीश को प्रदेष्टा कहा जाता था। अब आइए समझते हैं मौर्यकालीन राजस्व प्रशासन को। कौटिल्य के अर्थशास्त्र के अनुसार राजस्व के सात स्रोत थे। पहला दुर्ग, नगरों से प्राप्त आय। दूसरा राष्ट्र, जनपदों ग्रामों से प्राप्त आय। और तीसरा खनि, खानों से प्राप्त आय। चौथा सेतु, फल फूल एवं सब्जियों से प्राप्त आय। और पांचवा वन, जंगलों से प्राप्त आय। छठा है ब्रज, पशुओं से प्राप्त आय। सातवां वणिक पथ, स्थल मार्ग एवं जल मार्ग से प्राप्त कर। आगे है भूमि से प्राप्त होने वाली आय सीता, भूमि पर खेती से प्राप्त होने वाली आय सीता कहलाती थी। वहीं भाग स्वतंत्र रूप से खेती करने वाले किसानों से प्राप्त आय थी। इसकी मात्र एक बटा छः से एक बटा चार थी।
जहाँ सरकार सिंचाई की व्यवस्था करती थी वहाँ से एक बटा तीन भाग कर के रूप में लिया जाता था। आगे है मौर्यकालीन विभिन्न प्रकार के कर। तो आइए समझते हैं मौर्यकालीन विभिन्न प्रकार के करों को। तो पहला है प्रणय, यह संकट काल में प्रजा द्वारा वसूला जाने वाला कर था। अगला है विष्टि, यह निःशुल्क श्रम अवस्था, सॉरी यह निःशुल्क श्रम अथवा बेगार था। तीसरा है उत्संग, जो प्रजा द्वारा राजा को दिया जाने वाला उपहार था। अगला है बलि कर, यह एक प्रकार का धार्मिक कर था। अगला है हिरण्य कर, यह कर अनाज के रूप में न लेकर नगद लिया जाता था। आगे है रज्जु कर, यह भूमि की माप के समय लिया जाने वाला कर था। अगला है चोर रज्जु कर, चोरों को पकड़ने के लिए लिया जाने वाला कर था। अगला है विविध कर, जो कि चारागाह कर था। अगला परहीनक कर, पशुओं द्वारा चढ़ने पर लिया जाने वाला हर्जाना था। अगला है शुल्क, यह आयात कर था। आगे वर्तनी कर, सीमा पार करने पर लिया जाने वाला कर था। आगे है पार्श्व कर, व्यापारी के अधिक लाभ पर वसूला जाने वाला कर था। आगे अतिवाहिका कर, यह मार्गदर्शन कर था। अगला गुल्म दे कर, जो कि सैनिकों की फीस थी। आयात कर, वस्तुओं के मूल्य का एक बटा पाँच भाग आयात कर लिया जाता था। आयातित वस्तु पर पुनः जो बाजार कर लगता था उसे द्वारदेय कहा जाता था। यह प्रवेश्य का एक बटा पाँच लिया जाता था। साथ ही भोगागम, सेनाभक्त, तरदेय, कोष्ठयक आदि अनेक प्रकार के कर की व्यवस्था थी। आगे है सैन्य प्रशासन। तो आइए समझते हैं मौर्यकालीन सैन्य प्रशासन के बारे में। केंद्रीय व्यवस्था के अंतर्गत एक सैन्य विभाग था जिसमें कुल तीस सदस्य थे। ये पांच पांच सदस्यों की छह समितियों में बटे थे। प्रथम समिति जल सेना की व्यवस्था करती थी, दूसरी समिति सामग्री, यातायात एवं रसद की व्यवस्था करती थी और तीसरा है समिति पैदल सैनिकों की देख रेख करती थी। चौथी समिति अश्वारोहियों के सेना की व्यवस्था करती थी।
पांचवी समिति गज सेना की व्यवस्था करती थी। छठी समिति रथों के सेना की व्यवस्था करती थी। आगे है सेनापति युद्ध विभाग का प्रधान अधिकारी होता था। युद्ध क्षेत्र में सेना संचालन करने वाला अधिकारी नायक कहा जाता था। आगे है पैदल सेना छह भागों में बटा था। पहला मौल, जिसे अस्थाई सेना कहते हैं। दूसरा मृतक, जिसे आवश्यकता पड़ने पर किराए की सेना को के रूप में दिया जाता था। तीसरा श्रेणी बल, जिसे युद्ध से आजीविका चलाने वाले के रूप में काम लिया जाता था। चौथा मित्र बल, जो मित्र राष्ट्र की सेना था। आगे है अमित्र बल, जो बंदी बनाए गए सैनिक थे। और छठा है आठवीं बल, जो वनवासियों की सेना थी। आगे है मौर्यकालीन मुद्रा। तो आइए पढ़ते हैं। मौर्यों की राजकीय मुद्रा पन थी। वह तीन बटा चार तोले के बराबर चांदी का सिक्का था। मौर्यकालीन सिक्के स्वर्ण, चांदी और तांबे के बने होते थे। आगे है मौर्यकालीन वेतन। मंत्रिपरिषद के सदस्यों को अड़तालीस हजार पन, प्रांतपालों को बारह हजार पन, अध्यक्षों को एक हजार पन, पैदल सैनिकों को पाँच सौ पन, रथिक को दो सौ पन, आरोही को पाँच सौ पन वेतन निर्धारित किया गया था। चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में केंद्रीय व्यवस्था स्थापित की गई थी। चाणक्य ने पूर्व से चली आ रही व्यवस्था में कई परिवर्तन किए जो बाद में बाद के राजाओं ने भी उसी शासन प्रबंध को अपनाया था। तो अब तक हम लोगों ने पढ़ा मौर्यकालीन शासन के बारे में। तो आशा करता हूँ आप लोगों को हमारा यह वीडियो पसंद आया हो। तो यदि आप लोगों को हमारा यह वीडियो पसंद आया हो और आप चाहते हैं कि ऐसे ही वीडियो और आगे भी देखें तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। आज के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।